हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम तू माई यूटूब चैनल, इंटीग्रेटड फिजिक्स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेडी प्लस्टो सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करिशारची एब मूँ प्लस्ट्री सीवी सीएस अनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करिवी जोदी भल लेगिला ताहरे लाइक करदबो एबो सब्सक्राइब करदबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड करिवी ताहरा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल आइकन को अल्रे सेट करदबो बोटे इनपोर्टेंट जिनसा वीडियोज गुड़ा उपर एठी जो त्री डॉट्स देखो जो ताहरा क्वालिटी एठी दखो बाई डिफॉल्ट थ्री सिफ्टी अची तम्हें ताहको बढ़े मध्यों पारिवा एठी एडवांसरी क्लिक करी तम्हें रिजयोशन प्रति वीडियोज रहे मूँ पीदेव लिंक देवी ताकू एठी ड्रॉपडाउन लिस्ट रू तम्हें क्लिक करी डाउनलोड मुद्यों करी परिवा पीडियोशन लास्ट रहे एठी जो मूर चैनल नेम मची याको क्लिक करी तम्हें एठी प्ले लिस्ट को जाई मूँ प्रती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस हो जाई की रोके थे भी तम्हें सर्च करी पारिवाँ ओके थेंक यू एलो स््टूडेंस आजरओ टोपिक रहा में देखिवा वेब नेचर अब पार्टीकिल्स तासおおेतopard punish Liberty which will lead to कॉम्पली मेंटारिटी सो प्राथा में वेब नेचर अग पार्टिकिल्स देखिवा देखा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जोटा आमें देखिला सिथीरे देखावाला जे जेते वड़े गुटे इनसीडेंट होची गुटे इलेक्ट्रोन उबरे गुटे फोटोन ताले कोण होब एई इलेक्ट्रोन टा मेटाल सर्फेस रू बाहर कु पढ़े अर्शची आछा एई जो इलेक्ट्रोन टा जो बाहर कु आसीला केते वड़े ड़ा संभव जेते वड़े आमें गुटे हाय एनरजी और हाय मोमेंट्टम रो गुटे पाटिकिल विच इज दो प्रोपर्टी अप मेटर ताकू बाढ़े वा इलेक्ट्रोन सोईतो ओके वेन दिस पाटिकिल नोक्स देम आउट अब दो और्बिट काईना इलेक्ट्रोन डाता न्यूक्लिएस रो चारी पाटे गुटे स्पेसिफिक और्बिट्र ही गुर थुब न तेनु बरे आमें जोदी लाइट कू के बड़ वेब मोशन बली कॉंसिडर करू चू ताहले आमें एस्सोसियेट करी पारिवा की मोमेंटम कू दखा एठी आमें लोगाई बार जोदी आइंस्टाइन्स मास एनर्जी रिलेशन तन यू can say that yes energy can be treated to be equivalent to a certain मास बिकाज रिलेशन हैला E equal to mc square और मास M equal to E by c square दोस फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट कू में भे explain कोरी पारिला if we assign the double character माने dual nature of your energy and matter कागो न फोटोन कू which are the fundamental particle of your light okay so यह जो जिन्सकु नहीं की आखको गोटे basic idea ने ले Lewis D. Brogley काण से basic idea nature loves symmetry यह एई आइडिया कू नहीं की यह हो जो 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 ने French scientist यह एई आइडिया कू नहीं की से introduce को ले the idea of matter waves in 1920 according to him light being wave motion can also behave like matter then why cannot matter behave like waves यह उल्टा जिन स्वाड़ा काहीं की है पारी बनी यह लाइट टा जिदी particle बढ़या matter बढ़या भी यह कोड़ी ता ले matter भी wave बढ़या काहीं की बढ़या की बढ़या नहीं बढ़या काहीं ले इस वेबलेंथ लामड़ा इज एकल टो the ratio of Planck's constant and momentum that is h by p or h by mv m हेगला तमरा relativistic mass b हेगला तमरा velocity of particle so एई जो रिलेस्टन याकू को आजाए the de Broglie wave equation हैला so एई equation तमरा कण देखाऊची it will indicate the wavelength associated with a particle in motion हैला so देखा एठी आमें de Broglie wave को देखी बढ़या चीएठी बढ़या पार्टिकिल अची suppose having mass m जोदी केबड़ पार्टिकिल कहीबा ताहले एई specific position केबड़ रहिला it can not move from one point to another अना है जोदी एई पार्टिकिल एबे आमें जोदी way भड़या जोदी behave कोरीबा ताहले दखा एबे ये spreading हे जाऊची spreading जाऊची दखा maximum picture को जागारे आपची जोँ जागारे पार्टिकिल रहिभार संभावनाटा बेसी अची probability जोँ ठी बेसी अची so the amplitude of D Broglie wave at any point is proportional to the probability of finding the particle at that point है जोदी एबे कोहिबा एई पार्टिकिल रहिदी move कोर थांता suppose तला उपर move कोर थांता ताहले गणाब probability एई मजी जागारे ही बेसी साइडर कोम जोदी right left move कोरीब ताहले जेत्ते दूर को जीब probability कमी कमी जीब बोद साइडरे तेणु करी एई बढ़िया आमें उटे वेब हिसाब रहे एई पार्टिकिल रोब मूबमेंट को associate कोरी पारिबा and the wavelength of this D Broglie wave will be smaller हो relation to lambda equal to h by mv if the mass of the particle is large or velocity of the particle is large okay now let us see the wave particle duality which will result in the complementarity देखां complementary माने कोन सपोज आमें जे कोन सी दूइटा object नेला एबां गोटे object रा absence रे अन्य अब्जेक्टा ताकू fulfill करीबा that means complement करीबा और भरपाई करीबा so ताकू complementary को आजे देखां आमें जो wave of particle aspect जो दिने बाद में टर रह they are actually complementary rather than contradictory समाने निजको नीजे contradict करीबेनी oppose करीबेनी rather complement करीबे सहजब करीबे कहीं की system जो आमें एक्जाम्पूल ने बाद Davison-Germar experiment एई एक्सपेरिमेंट काण हो हुची ना electrons which are obviously particles they are incident on a nickel crystal है ला so या द्वरा जो pattern टा क्रिएठ हेला को उथी रो pattern ना scattered जे हेला तमरो electron रो हैला from the crystal स्थी बाद देः हुची and this pattern was observed on a screen and it was found to be a hump तिवाला बाद लाद बाद्站 काला so which may be as if the diffraction of the scattered waves are taking place from the planes of the nickel crystal okay the diffraction होँची so diffraction is property or what it is a wave property now the superposition of these scattered waves produce a hump on the screen so this is a wave characteristic where we have incident electrons on the crystal which is a particle characteristics okay so first I love a wave characteristic the killer second Allah may be particle characteristic because electron is a particle okay so particle characteristics of matter be for a sinner so if a corner the color it follows that the same experiment used for particle nature of matter also give you the wave nature of matter that means complement kardala thus the particle and wave nature of matter gives a complete description of the same system hence we can say that the wave and particle nature of matter are complementary to each other rather than contradictory okay thank you